Hello everyone, welcome to my YouTube channel Beyond_Infinity_Maths_Classes. आज हम Jkssb Finance Account Assistant और जूनियर स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट का मैथमेटिक्स पोर्शन स्टार्ट करेंगे। ये इस लेक्चर सीरीज का फर्स्ट लेक्चर रहेगा। सिलेबस में जो हम सबसे पहला टॉपिक लेने वाले हैं वो है coordinate and three dimensional geometry, या फिर इसी का दूसरा नाम है Analytical Geometry. देखिए, जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है उसमें ये टॉपिक का नाम coordinate and three dimensional geometry लिखा गया है, और जो JSA का सिलेबस है उसमें सेम नाम क्या दिया है इसको, Analytical Geometry, लेकिन डिफरेंस नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है। तो इसलिए ये लेक्चर जो होगा ये दोनों के लिए बेनिफिशियल होगा, चाहे एस्पिरेंट फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के लिए पढ़े या फिर जूनियर स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट के लिए। अब बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे होंगे जो आर्ट्स, कॉमर्स या फिर मेडिकल बैकग्राउंड से होंगे, इसलिए हम इस टॉपिक को बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे ताकि किसी भी एस्पिरेंट को समझने में मुश्किल ना जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात क्लियर कर दें कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स ये सोचते हैं कि हम मैथमेटिक्स या फिर स्टैटिस्टिक्स को बिना पढ़े ही हम सिलेक्शन ले लेंगे, जो बिल्कुल इम्पॉसिबल सा लगता है। आप टेन मार्क्स का मैथमेटिक्स और टेन का स्टैट छोड़ के सिलेक्शन नहीं करवा सकते। अगर आपको सिलेक्शन लेनी है तो सिलेक्शन के लिए आपको पूरा का पूरा पोर्शन जो होगा, हंड्रेड परसेंट सिलेबस होगा, वो कवर करके जाना होगा। एक आधा टॉपिक हम छोड़ सकते हैं मैथमेटिक्स में, लेकिन जैसे ये बहुत ईजी टॉपिक है कोऑर्डिनेट्स और कोऑर्डिनेट्स या फिर Analytical Geometry बहुत ईजी टॉपिक है, इसलिए आई थिंक ये सभी को करना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले कोऑर्डिनेट्स को समझने से पहले एक्सिस समझ लेते हैं, एक्सिस क्या होती है। देखिए, जब भी हम किसी प्लेन की बात करते हैं तो प्लेन, प्लेन का मतलब एक टू डायमेंशन प्लेन जो हो गया, टू डायमेंशन प्लेन बोल सकते हैं या फिर कोऑर्डिनेट प्लेन बोल सकते हैं। तो उस प्लेन के ऊपर जब भी हम समझ लो ये हमारे को प्लेन है, इस प्लेन के ऊपर हमें कोई पॉइंट लोकेट करना है, तो पॉइंट को लोकेट करने के लिए सबसे पहले हमारे लिए दो चीजें हमारे लिए जरूरी हैं। हमें क्या चाहिए, कोऑर्डिनेट एक्सिस चाहिए, इसलिए हम यहाँ पर दो कोऑर्डिनेट एक्सिस लेंगे। कोऑर्डिनेट एक्सिस जो होंगी वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगी, परपेंडिकुलर का मतलब नाइन्टी डिग्रीज पर होंगी। एक एक्स एक्सिस लिया और एक क्या लिया, वाई एक्सिस लिया। दिस वन इज ओरिजिन, और ओरिजिन पे जो होंगे वो हम जीरो जीरो लेंगे, ओरिजिन हमेशा जीरो से ही होगा। यहाँ पर ओरिजिन पे जो पॉइंट होगा वो एक्स का कोऑर्डिनेट भी जीरो होगा और वाई कोऑर्डिनेट भी जीरो होगा। इस साइड सभी को पता होगा। देखिए जो आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं शायद उनके लिए थोड़ा सा टफ हो। ये ओरिजिन से इस साइड पॉजिटिव होगा, ओरिजिन से इस साइड हम नेगेटिव लेते हैं, और ये एक्स एक्सिस होगी।
राइट साइड पे पॉजिटिव एक्स एक्सिस और लेफ्ट साइड पे नेगेटिव एक्स एक्सिस और ओरिजिन से ऊपर की तरफ जाएंगे तो पॉजिटिव वाई एक्सिस और नीचे की तरफ नेगेटिव वाई एक्सिस। तो ये प्लेन हो गया। इस प्लेन के ऊपर हमने अगर कोई पॉइंट को लोकेट करना है तो पॉइंट को लोकेट करने के लिए हमें चाहिए होती है कोऑर्डिनेट एक्सिस, और कोऑर्डिनेट एक्सिस क्या होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं एक दूसरे के। चलिए हम यहाँ पर कोई पॉइंट लेते हैं, ये पॉइंट लिया तो इस पॉइंट को लोकेट हम कैसे फाइंड करेंगे, ये पॉइंट किस की लोकेशन क्या है, इस पॉइंट की लोकेशन क्या है, तो हम क्या करेंगे, इसको देखेंगे, ज्वाइन करेंगे इसको। इस पॉइंट पे पहुंच गए तो ये पॉइंट जो होगा, देखिए यहाँ पर x कितना आ रहा है थ्री और y कितना आ रहा है फोर, इसलिए जो पॉइंट की लोकेशन होगी वो क्या होगी, थ्री कामा फोर होगी। तो ये थ्री कामा फोर हम किस पॉइंट की लोकेशन प्लेन के ऊपर तभी फाइंड कर पाए जब हमें किसका पता था, कोऑर्डिनेट एक्सिस का पता था। और कोऑर्डिनेट एक्सिस इसके आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पर उसी पॉइंट को मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है थ्री कामा फोर ये पॉइंट है, इसी पॉइंट की हमने लोकेशन प्लेन के ऊपर फाइंड की है। अब इसमें दो चीजें होती हैं, एक ये थ्री है, एक ये फोर है। थ्री वाले को क्या बोला जाएगा, this one is x coordinate, इसको बोला जाएगा ये एक्स कोऑर्डिनेट है, और फोर को बोला जाएगा ये फोर क्या है, वाई कोऑर्डिनेट है, वाई कोऑर्डिनेट। अब एक्स कोऑर्डिनेट को एक और नाम भी बोल सकते हैं, इसको एब्सिस्सा भी बोल सकते हैं, एब्सिस्सा। एक्स कोऑर्डिनेट को और क्या बोलेंगे, एब्सिस्सा बोलेंगे, और जो वाई कोऑर्डिनेट होगा उसको क्या बोलेंगे, ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट। तो ये बातें आपने याद रखनी है कि एक्स कोऑर्डिनेट को एब्सिस्सा बोलेंगे और वाई कोऑर्डिनेट को ऑर्डिनेट बोलेंगे। अब इसकी मैंने यहाँ पर जो दो पॉइंट्स लिखे हैं ये आप अच्छे से रीड कर लो, फिर हम इसको समझते हैं क्या लिखा हुआ है। तो कह रहा है कि the distance of a point from the Y axis is called its x coordinate. देखो जैसे ये पॉइंट है, ये पॉइंट हम दो चीजें देखेंगे, ये पॉइंट वाई एक्सिस से कितना दूर है और ये पॉइंट एक्स एक्सिस से कितना दूर है। फिर से देख लो कि ये पॉइंट जो है थ्री कामा फोर, देखिए यहां से एक्स एक्सिस, ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, और इस एक्स एक्सिस से ये पॉइंट कितना दूर है, तो कितना दूर है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा, तभी तो पता चलेगा कितना डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस फाइंड करना पड़ेगा, और ये डिस्टेंस कितना हमने यहां से जाते गए जाते गए और वाई के ऊपर हमने देखा ये कितना है फोर, तो इसका मतलब ये जो पॉइंट है थ्री कामा फोर, ये पॉइंट थ्री कामा फोर, ये वाई से कितना दूर है, फोर यूनिट्स। यूनिट्स कुछ भी हो सकती हैं, सेंटीमीटर, मीटर, कुछ भी हो सकता है।
तो हम यहाँ पर सिंपल यूनिट बोलेंगे। ये वाला पॉइंट जो है ये एक्स एक्सिस से कितने दूर है, फोर यूनिट्स दूर है। और सेम अगर हम बात करेंगे कि ये वाला पॉइंट जो है ये, सॉरी, ये वाला पॉइंट एक्स एक्सिस से कितना दूर है, फोर यूनिट। और सेम ये पॉइंट वाई एक्सिस से कितना दूर है, थ्री यूनिट। ठीक है ना, वाई एक्सिस से कितना दूर है, यहाँ से काउंट करेंगे ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा, नीचे देखेंगे डिस्टेंस कितना है, ये थ्री यूनिट है। यहाँ से ये कितना डिस्टेंस आ रहा है, थ्री यूनिट, वाई एक्सिस से थ्री यूनिट दूर है। अब इसको पढ़ेंगे तक लिखा हुआ कि the distance of a point from the Y axis, कि जो पॉइंट है वो वाई एक्सिस से कितना दूर है, कितना दूर दिख रहा है, ये वाला पॉइंट जो है वो वाई एक्सिस से कितना दूर है, थ्री यूनिट्स दूर है। कितना दूर है, थ्री यूनिट्स। तो उस पॉइंट को क्या बोला जाएगा, जो, जो डिस्टेंस आएगा उस डिस्टेंस को बोला जाएगा वो क्या है, एक्स का कोऑर्डिनेट है, एक्स कोऑर्डिनेट। तो एक्स कोऑर्डिनेट कैसे पता चलेगा, एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब कि जो पॉइंट है वो वाई एक्सिस से कितना दूर है, तो उसको एक्स कोऑर्डिनेट बोला जाएगा। एक्स कोऑर्डिनेट का दूसरा नाम क्या है, अब्सिसा। और जब हम बात करेंगे कि वो जो सेम पॉइंट वो एक्स एक्सिस से कितना दूर है, तो ये वाला पॉइंट जो है थ्री कामा फोर, ये एक्स एक्सिस से कितना दूर है, तो कितना दूर है ये दिख रहा है सामने सामने, ये ऊपर की तरफ जाएँगे तो कितना आ रहा है फोर, ये वाला डिस्टेंस कितना आ रहा है फोर, तो ये फोर यूनिट्स दूर है। तो इस डिस्टेंस को क्या बोला जाएगा, ये वाला डिस्टेंस जो फोर आ रहा है इसको क्या बोलेंगे, वाई कोऑर्डिनेट, या फिर इसको बोलेंगे ऑर्डिनेट। तो ये हमने देखा कि किस तरह से हम एक प्लेन के ऊपर पॉइंट को लोकेट कर सकते हैं। तो पॉइंट को जब भी लोकेट करेंगे तो कोऑर्डिनेट्स जो लिखे जाएँगे वो एक्स कामा वाई की फॉर्म में लिखे जाएँगे। जैसे यहाँ पर हमने पॉइंट है थ्री कामा फोर और फर्स्ट वाले को एक्स कोऑर्डिनेट बोलते हैं और वाई जो सेकंड वाला होगा उसको वाई कोऑर्डिनेट बोलेंगे। एक्स कोऑर्डिनेट को अब्सिसा भी बोला जाएगा या फिर वाई कोऑर्डिनेट जो होगा उसको ऑर्डिनेट बोला जाएगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको याद रखना है क्योंकि किसी भी एमसीक्यू की फॉर्म में हम आगे एमसीक्यू भी करेंगे सेम लेक्चर में, तो उसमें ये बातें आपको वहां पर क्लियर हो जाएंगी। एक्स कोऑर्डिनेट अब्सिसा और वाई कोऑर्डिनेट ऑर्डिनेट। ये तो बात है कि जिस भी प्लेन के ऊपर अगर हम ये समझ लो कि प्लेन था, उस प्लेन पे हमने किसी पॉइंट को लोकेट करना था। अगर ये पॉइंट यहां ना होकर, अगर ये पॉइंट यहां ना होकर बिल्कुल एक्सिस के ऊपर होता, बिल्कुल एक्सिस के ऊपर होता है, देखिए जरूरी थोड़ी है कि पॉइंट इधर ही होगा या यहां पर होगा, यहां पर, यहां पर होगा, कहां पर भी हो सकता है। ये पॉइंट यहां पर एक्सिस के ऊपर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, बिल्कुल लाई ऑन दी एक्सिस हो सकता है। तो अगर ये पॉइंट यहां पर होंगे तो इनके जो कोऑर्डिनेट्स बनेंगे वो कोऑर्डिनेट्स कैसे बनेंगे। देखिए ये हमने पहले पढ़ा है कि जो ये क्या होता है, ओरिजिन है, ध्यान से देख लो, ये ओरिजिन है और ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स हमेशा ही क्या होंगे, zero comma zero, zero comma zero होंगे। और ये क्या है, एक्स पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ऊपर की तरफ जाएंगे तो पॉजिटिव वाई एक्सिस, इस साइड आएंगे तो नेगेटिव एक्स एक्सिस और नीचे की तरफ नेगेटिव वाई एक्सिस। देखिए यहाँ पर हम सेंटर से चलना, हमने कहाँ से स्टार्ट करना है, बिल्कुल सेंटर से स्टार्ट करना है। तो सेंटर पे क्या है, ओरिजिन, और ओरिजिन पे दोनों ही कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, एक्स भी जीरो है और वाई भी क्या है, जीरो है। अगर मैं यहाँ से इस पेन को मैं इस पॉइंट पे रखता हूँ और मैंने मूव करना स्टार्ट करता हूँ towards the positive direction of X axis. जब हम पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ चलना स्टार्ट किया तो ये यहाँ पर दोनों क्या थे, जीरो थे, दोनों जीरो थे, एक्स भी जीरो था, जीरो था और वाई भी जीरो था। हमने चलना स्टार्ट किया तो चलना जब स्टार्ट किया तो जो वाई का कोऑर्डिनेट है वो चेंज नहीं हुआ। चेंज कहाँ पर आ रही है, हम अलोंग द एक्स एक्सिस चल रहे हैं, अलोंग द एक्स एक्सिस चल रहे हैं। तो अलोंग द एक्स एक्सिस चलते गए चलते गए तो चेंज किस में आ रहा है, चेंज सिर्फ आ रहा है एक्स में। ओरिजिन से चलना स्टार्ट किया, यहाँ पर दोनों जीरो जीरो थे, तो जब हम चलना स्टार्ट किया तो मूव करके हम एक्स एक्सिस के ऊपर मूव कर रहे हैं। किसके ऊपर मूव कर रहे हैं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ मूव कर रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पर प्लस का वन आ जाएगा, टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, फोर आ जाएगा, समथिंग कुछ भी वैल्यू हो सकती है। तो वो चेंज जो आ रहा है वो चेंज सिर्फ एक्स के अंदर आ रहा है, वाई की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आ रहा। इट मीन्स वाई तो यहाँ पर जीरो था और वाई यहाँ पर क्या रह रहा है, अगर हम बिल्कुल इस लाइन के ऊपर चलना स्टार्ट करेंगे, एक्सिस के ऊपर चलना स्टार्ट करेंगे तो वाई क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। इट मीन्स इसको हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पर y का कोऑर्डिनेट होगा वो जीरो का जीरो ही रहा, क्योंकि ओरिजिन से हमने along the X axis positive X axis चलना स्टार्ट किया तो y जीरो का जीरो रहेगा और यहाँ पर x की वैल्यू में कुछ चेंज आएगा, कुछ भी चेंज हो सकता है, it may be one two three कुछ भी हो सकता है। इसलिए हम यहाँ पर क्या लिख लेंगे इसको x, कि x की वैल्यू में तो चेंज आया लेकिन y की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आया। इट मीन्स कि जब हम पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर लिखेंगे तो कोऑर्डिनेट्स किस तरह से लिखे जाएंगे, एक्स कामा जीरो। ये एमसीक्यू के फॉर्म में पूछे जा सकते हैं, अभी हम आगे एमसीक्यू करेंगे तो उसमें बताऊंगा कि क्या किस तरह से पूछा जा सकता है। अब सेम काम यहां पर देखो, ओरिजिन पे थे जीरो कामा जीरो पे, हमने पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ चलना स्टार्ट किया, पॉजिटिव वाई एक्सिस अब किस में चेंज हो रहा है, हमने वाई की तरफ चलना स्टार्ट किया। चलना कहां से स्टार्ट किया, ओरिजिन से। ओरिजिन से जब चलना शुरू किया तो ओरिजिन पे दोनों जीरो जीरो थे, वाई की तरफ चलना शुरू किया तो वाई में चेंज, चेंज किस में आ रहा है, चेंज आ रहा है वाई में, और लेकिन एक्स में कोई चेंज नहीं आएगा। जब एक्स में कोई चेंज नहीं आएगा तो एक्स जीरो का जीरो रहेगा और वाई में कुछ पॉजिटिव चेंज आ रहा है तो पॉजिटिव वाई लिख लेंगे। अब सेम काम यहां पर इस तरफ आए तो along the X axis move हो रहा है, एक्स एक्सिस की नेगेटिव साइड आ रहे हैं तो कुछ एक्स की वैल्यू चेंज होगी लेकिन वाई क्या रहेगा, जीरो रहेगा। अब इस पॉइंट के हमने मूव कहां से स्टार्ट किया, जीरो जीरो से स्टार्ट किया ओरिजिन से, किस तरफ आए, along the Y axis, Y axis पे आए तो इट मीन्स वाई की वैल्यू में चेंज आएगा लेकिन एक्स की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। एक्स क्या रहेगा जीरो और वाई क्या रहेगा माइनस वाई हो जाएगा। अब मैंने ये चीजें यहां पर लिखी हुई हैं।
The coordinates of a point on the x axis are of the form x comma zero. कह रहे कि जो भी एक्स एक्सिस के ऊपर होंगे, जो भी एक्स एक्सिस के ऊपर जो हम कोऑर्डिनेट्स आएँगे, बिल्कुल एक्सिस के ऊपर जो लाई करेंगे, वो हमेशा किस फॉर्म के होंगे? एक्स कामा जीरो की फॉर्म के होंगे। X comma zero mean x की वैल्यू पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है। अगर हम पॉजिटिव डायरेक्शन में गए तो एक्स कामा जीरो, अगर नेगेटिव डायरेक्शन में गए तो माइनस एक्स कामा जीरो। तो ये बात आपने याद रखनी है कि जब भी एक्स एक्सिस के ऊपर कोई पॉइंट होगा तो उसके कोऑर्डिनेट्स किस फॉर्म के होंगे? एक्स कामा जीरो फॉर्म के होंगे। आप यहाँ पर चेक करेंगे कि जो पॉइंट वाई एक्सिस के ऊपर लाई कर रहे हैं, जो पॉइंट वाई एक्सिस के ऊपर लाई कर रहे हैं, तो उसके कोऑर्डिनेट्स कैसे होंगे? उसके कोऑर्डिनेट्स कैसे होंगे? जीरो कामा वाई या फिर जीरो कामा माइनस वाई। तो जीरो कामा माइनस, यहाँ पर वही बात लिखी गई है कि जो कोऑर्डिनेट्स होंगे, जो वाई एक्सिस के कोऑर्डिनेट होंगे, वो किस फॉर्म के होंगे? जीरो कामा वाई। देखिए इसमें कुछ आपको ज्यादा याद नहीं करना, आप सिंपल से एक बात याद रख सकते हो यहाँ पर कि जब भी हम along the x axis move करते हैं, जब भी along the x axis move कर रहे हैं, तो मूव हमने कहाँ से स्टार्ट किया था? ओरिजिन से। जब ओरिजिन से मूव करना स्टार्ट किया तो चेंज सिर्फ एक्स में ही आएगी, वाई जीरो का जीरो रहेगा। इसलिए आपने याद रखना है कि एक्स एक्सिस के ऊपर हमेशा ही वाई का कोऑर्डिनेट क्या रहेगा? जीरो रहेगा। मैं फिर से बोल देता हूँ कि एक्स एक्सिस के ऊपर हमेशा ही वाई का कोऑर्डिनेट होगा वो जीरो रहेगा। अब वाई एक्सिस की बात कर लेते हैं। वाई एक्सिस में किस में चेंज आ रहा है? जब मूव इसके ऊपर चल रहे हैं, इसके ऊपर मूव कर रहे हैं, तो चेंज सिर्फ वाई में आ रहा है, लेकिन एक्स में कोई चेंज नहीं आ रहा। तो एक्स में चेंज नहीं आ रहा, इसका मतलब ये हुआ कि वाई एक्सिस के ऊपर हमेशा ही एक्स का कोऑर्डिनेट जीरो रहेगा। सिंपल सी बात है कि एक्स एक्सिस के ऊपर, एक्स एक्सिस के ऊपर वाई का कोऑर्डिनेट जीरो रहेगा और वाई एक्सिस पर एक्स का कोऑर्डिनेट जीरो रहेगा। ये बात क्लियर होगी। अब हम ये पढ़ लेते हैं, two dimensional plane is divided into four quadrant. हमेशा ही जो टू डायमेंशनल प्लेन होगा, टू डी प्लेन जिसको बोलेंगे, टू डी प्लेन कैसे बनेगा? दो एक्सिस से बनेगा, दो कोऑर्डिनेट एक्सिस से मिलके बनेगा, X axis and Y axis. और एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जो होंगी वो क्या करेंगे, इस पूरी की पूरी जो टू डी प्लेन होगा उस टू डी प्लेन को, उस पूरे टू डी प्लेन को फोर क्वाड्रेंट्स में डिवाइड कर देगी। अब क्वाड्रेंट्स जो चलते हैं वो first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट। आप देखो इसमें गलती मत कर देना कि आप यहाँ पर फर्स्ट दे दो, हमेशा कहाँ से चलना स्टार्ट करना है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से चलना स्टार्ट करना और एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे। कैसे चलेंगे? उल्टी घड़ी के जैसे, घड़ी ऐसे चलेगी ना, तो हम कैसे चल रहे हैं, हम चल रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट यहाँ पर आएगा, फिर मूव करके second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. तो क्वाड्रेंट एंटी क्लॉकवाइज हम काउंट करेंगे और ये एक्सिस आगे कोऑर्डिनेट एक्सिस बोलते हैं इनको, और ये पूरा प्लेन था, उस प्लेन को कोऑर्डिनेट एक्सिस ने कितने क्वाड्रेंट में डिवाइड किया, फोर क्वाड्रेंट में डिवाइड किया।
अब जो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट होगा, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में देखो यहाँ पर सेंटर पे ज़ीरो ज़ीरो, अब ये है पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये है negative x axis, positive y axis and negative y axis. और फ़र्स्ट क्वाड्रेंट ये वाला जो सेगमेंट, जो सेक्शन बचा ना, ये वाला जो सेक्शन, इसको हम बोलेंगे ये है फ़र्स्ट क्वाड्रेंट। और फ़र्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर ध्यान से अगर आप देखो तो यहाँ पर एक्स भी किन दो लाइन से मिलकर बन रहा है, एक इस लाइन से और एक इस लाइन से। ये क्या है, पॉजिटिव एक्स है और ये क्या पॉजिटिव वाई है। It means कि फ़र्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जो हमेशा ही दोनों कोऑर्डिनेट्स होंगे, चाहे वो एक्स कोऑर्डिनेट या वाई कोऑर्डिनेट, मतलब जो अब्सिसा और जो ऑर्डिनेट होगा दोनों ही क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे। क्यों? क्योंकि सेगमेंट के अंदर एक्स भी पॉजिटिव और वाई भी positive. It means x first जो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट होगा, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर पॉजिटिव पॉजिटिव वैल्यूज आएँगी। पॉजिटिव पॉजिटिव वैल्यूज का मतलब फ़र्स्ट भी पॉजिटिव, जैसे ये हो गया फोर कामा सिक्स, फोर भी पॉजिटिव सिक्स भी पॉजिटिव, तो फोर कामा सिक्स हमेशा ही किसमें लाई करेगा। ये एमसीक्यू में पूछ सकते हैं कि अगर आपको कोई पॉइंट दे दें, बोल दें कि ये बताओ कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, फोर कामा सिक्स फ़र्स्ट है, सेकंड थर्ड और फोर्थ किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो फोर भी पॉजिटिव है सिक्स भी पॉजिटिव है, it means positive positive, और किसमें लाई करेगा, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा। अब सेकंड क्वाड्रेंट की बात कर लेते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में जब हम देखेंगे तो सेकंड क्वाड्रेंट हम मूव एंटी क्लॉकवाइज करेंगे और हम यहाँ पर शिफ्ट हो गए। यहाँ पर शिफ्ट होने से क्या हुआ कि ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, हमेशा ही पहले एक्स का कोऑर्डिनेट लिखा जाएगा, मतलब पहले अब्सिसा लिखा जाएगा फिर ऑर्डिनेट लिखा जाएगा। It means पहला एक्स का कोऑर्डिनेट लिखा जाएगा फिर वाई का कोऑर्डिनेट लिखा जाएगा। देखिए यहाँ पर ये नेगेटिव है, एक्स क्या आ रहा है यहाँ पर इस साइड, जब हम लेफ़्ट साइड मूव करते हैं, ओरिजिन से लेफ़्ट साइड पे मूव करते हैं तो एक्स नेगेटिव आता है, एक्स भी नेगेटिव और ये यहाँ पर ऊपर की तरफ़ वाई पॉजिटिव। It means जो सेकंड क्वाड्रेंट होगा वहाँ पर कोऑर्डिनेट्स इस फॉर्म के होंगे, नेगेटिव पॉजिटिव के फॉर्म के होंगे। जैसे इसकी एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे माइनस फोर कामा सिक्स, तो यहाँ पर फोर क्या नेगेटिव है और सिक्स पॉजिटिव, तो अंडरस्टूड सी बात है कि first quadrant negative second positive, it means कि इसमें आ रहा है वो सेकंड क्वाड्रेंट में आ रहा है। अब एंटी क्लॉकवाइज मूव करेंगे तो इसके बाद हम कहाँ पर शिफ्ट हो गए, थर्ड क्वाड्रेंट में शिफ्ट हो गए। थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स भी नेगेटिव वाई भी नेगेटिव, तो एक्स भी नेगेटिव वाई भी नेगेटिव, जो ये वाले जो होंगे किसमें लाई करेंगे, ऐसी वैल्यूज जिसमें जैसे माइनस फोर माइनस सिक्स, यहाँ पर सिक्स भी नेगेटिव है फोर भी नेगेटिव है, मतलब नेगेटिव नेगेटिव है, तो नेगेटिव नेगेटिव हमेशा ही किस क्वाड्रेंट में लाई करेंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेंगे। अब हम फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करते हैं। फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव है और वाई नेगेटिव, एक्स पॉजिटिव है और वाई क्या नेगेटिव है, तो इसलिए यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो किस फॉर्म के होंगे, ये क्या होंगे, एक्स पॉजिटिव हो रहा है वाई क्या है नेगेटिव हो रहा है। तो ये जैसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं, Four minus six four. अब क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है कि अगर आप मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछ दूँ कि eight comma minus nine, exam में क्वेश्चन आ जाए कि the point eight comma minus nine lies in which quadrant, first, second, third और फोर्थ। तो अंडरस्टूड सी बात है कि एट नेगेटिव पॉजिटिव है, फर्स्ट वाला पॉजिटिव और सेकंड वाला नेगेटिव। फर्स्ट पॉजिटिव ढूंढो, फर्स्ट पॉजिटिव और सेकंड नेगेटिव, तो कौन सा क्वाड्रेंट आ गया, फोर्थ क्वाड्रेंट आ गया। आई थिंक हमें यहाँ पर रुकना चाहिए। मैं सोच रहा था किसी लेक्चर में एमसीक्यू भी करवाऊं, लेकिन लेक्चर काफी लंबा हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम जो हमने आज पढ़ा है इसी पर हम एमसीक्यू करेंगे और बिल्कुल हम इसी तरह से बेसिक से स्टार्ट करेंगे और मुझे नहीं लगता कि किसी को भी इसमें कुछ मुश्किल होगी। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक कर दो। Thank you and have a nice day.